Hello everybody, my name is Ekansh and I welcome you all to the last session of syllogism, and this is the last and final part. And in this part we will discuss the concept of only few. और मैं आपको बता दूं कि only few concept जो है काफ़ी ज़्यादा पूछा जा रहा है अभी रिसेंट 2019 के कुछ एग्ज़ाम्स से। Sbi po हो चाहे Ibps po हो, चाहे Ibps clerk हो, चाहे sbi clerk हो, या और भी कुछ जितने भी आपके इंश्योरेंस और बैंकिंग के एग्ज़ाम होते हैं जहाँ पर Reasoning का वेटेज अच्छा खासा रहता है, वहाँ अगर Syllogism है तो उसमें Only few का क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये लास्ट और फाइनल पार्ट है सिलॉग का। और अगर यकीन मानिए अगर आप ये पांचों पार्ट देख लेते हैं तो आपको कोई भी दिक्कत Syllogism में नहीं आएगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने कुछ स्टेटमेंट लिखे हुए हैं। सबसे पहले तो इसका डायग्राम बनाएंगे, ठीक है, क्योंकि मेरे ख्याल से जितने भी कंक्लूजन्स हैं और आप लोग अब इतने ज़्यादा एक्सपर्ट हो गए होंगे कि आप कंक्लूजन को देख के या बता पाएंगे कि कौन सा कंक्लूजन सही है या नहीं है। तो अब बस कुछ टर्म्स रह गए हैं जो हमें देखना है कि अगर वो स्टेटमेंट में आते हैं तो हमें किस अकॉर्डिंग फिगर बनाना है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं अगर इसका फिगर बनाना चाहूँ इस क्वेश्चन का, तो ये क्या लिखा है, no vegetables are fruit, some carrots are vegetable, और लास्ट में ये some carrots are fruit, all potato are vegetables and only fruits are apple. तो ठीक है, सबसे पहले हम दो सर्कल बनाएंगे, एक बना लेते हैं आपका वेजिटेबल्स का और एक बना लेते हैं हम फ्रूट का। ये रहा हमारा सर्कल वेजिटेबल का, ये रहा हमारा सर्कल फ्रूट्स का। ठीक है, इसके बीच में एक लगा देते हैं हम नेगेटिव लाइन, क्योंकि यहाँ पे दे रखा है सम कैरेट्स आर वेजिटेबल्स। तो सबसे पहले यहाँ लिख लेते हैं, ये है वेजिटेबल का सर्कल, ये है फ्रूट का सर्कल, और अब कह रहे हैं कि some carrots are vegetable and some carrots are fruit. ठीक है, तो यानी कि जो आपका कैरेट का सर्कल होगा ना, वो आपका कुछ इस अकॉर्डिंग बनेगा कि वो दोनों को इंटरसेक्ट करेगा, मतलब कुछ इस अकॉर्डिंग बनेगा। ठीक है, और ये सर्कल आपका किसका बनेगा, कैरेट्स का, क्योंकि कैरेट जो है वो आपका कुछ, आप देखिए यहाँ पे some carrots are fruits and some carrots are vegetables, तो यानी कि कैरेट जो है आपका दोनों में आ रहा है। ठीक है, तो अब देखिए अगला, ऑल पोटैटो आर वेजिटेबल्स। ठीक है, सारे के सारे पोटैटो जो हैं आपके वो वेजिटेबल्स हैं, तो यानी कि पोटैटो का सर्कल जो है वो वेजिटेबल्स के अंदर आएगा, तो ये हो गया आपका पोटैटो। ठीक है, अगला ओनली फ्रूट्स आर एप्पल. देखिए अब यहाँ पे एक नया कंसेप्ट आया। अभी तक हम लोगों ने जितने भी ये चार स्टेटमेंट के जो वेन डायग्राम बनाए हैं वो हम लोग प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन जो आपका ओनली फ्रूट्स और एप्पल यानी कि ओनली वाला जो टर्म है अभी तक हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया था। तो देखिए जब भी कभी आपको ओनली दिखेगा किसी भी स्टेटमेंट में, तो देखिए उसको डिकोड कैसे करेंगे आप। कुछ नहीं करना आपको, आपको इसको इस तरीके से डिकोड करके लिख देना है। अगर ओनली फ्रूट्स आर एप्पल है तो यानी कि यहाँ पे दो एलिमेंट्स यूज़ हो रहे हैं, फ्रूट्स और एप्पल। आपको कुछ नहीं करना है, इसको इस तरीके से कन्वर्ट कर देना है, ऑल एप्पल्स आर फ्रूट्स, ठीक। इसको मतलब ये है ऑल एप्पल्स आर फ्रूट, ये मतलब होता है ओनली फ्रूट्स आर एप्पल का, ठीक है ना। इस ओनली फ्रूट्स आर एप्पल का अगर आप हिंदी ट्रांसलेशन करेंगे तो आप क्या समझेंगे इसके कि जो फ्रूट्स हैं ना केवल वही एप्पल हैं, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये है कि एप्पल के अंदर और कुछ भी नहीं आ सकता, ये कंफर्म है। तो मुझे क्या करना है, इसका डायग्राम देखना है, ऑल एप्पल्स आर फ्रूट, यानी कि जो एप्पल का जो सर्कल है वो आपका फ्रूट के अंदर आएगा, यानी कि कुछ इस तरीके से आएगा, ठीक है। और ये हो जाएगा मेरा एप्पल, ठीक। तो देखिए ये तो बन गया हमारा डायग्राम। अब और हाँ, एक चीज़ और मुझे ये पता रखना है, मुझे ये याद रखना होगा कि जो एप्पल है ना इसके अंदर और कुछ भी नहीं आ सकता, ठीक। हाँ, तो अब देखिए, अब इसी के बेसिस पे हम लोग कुछ कंक्लूजन देख लेते हैं एक बार। हाँ, पहले तो ये हो गया। अब एक चीज़ और है आपकी, यहाँ से देखेंगे हम, ये कुछ स्टेटमेंट्स लिखे हुए हैं, एक बार इसका फिगर बनाते हैं और फिर अलग-अलग कंडीशंस को देख के ट्राई करते हैं इस पे, इसके बेसिस पे। तो सबसे पहले सम टेररिस्ट आर हिट्स, ठीक है, एक सर्कल आया टेररिस्ट का और एक सर्कल आया आपका हिट्स का, ठीक है, सम टेररिस्ट आर हिट्स। तो ये आपका हो गया, हम्म, ये रहा, ये आपका हो गया टेररिस्ट, ये आपका हो गया हिट्स, ठीक। ओनली टेररिस्ट आर रेस, इसको कैसे डिकोड करेंगे, ऑल रेस आर टेररिस्ट, ठीक। अब ऑल रेस आर टेररिस्ट, इसका मतलब कि सारे के सारे रेस जो हैं टेररिस्ट के अंदर जाएंगे, यानी कि ये आपका क्या हो गया, ये आपका हो गया रेस, ठीक, ये आपका हो गया रेस। अब और एक चीज़ मैंने आपको और भी बताई थी, क्या बताई थी कि अब इसके अंदर और कुछ भी नहीं जा सकता, ठीक है ना, कुछ भी और इसके अंदर नहीं जाएगा अब, ये याद रखना आप लोग, ठीक है, ये आर है, ठीक है। अब अगला, no strike is a race, ठीक है, no strike is a race, यानी कि अब दो बनेंगे, अब एक स्ट्राइक का सर्कल बनेगा, चलो ये बना लेते हैं, ठीक है, ये बना लिया, और ये किसका हो गया आपका स्ट्राइक का, and no strike is a race, तो यानी कि स्ट्राइक और रेस के बीच में एक आएगी निगेटिव लाइन, ठीक। अब ओनली स्ट्राइक्स आर मनी, क्या मतलब हुआ इसका कि ऑल मनी आर स्ट्राइक्स, ठीक है, ऑल मनी आर स्ट्राइक, तो यानी कि सारी की सारी मनी का सर्कल स्ट्राइक के अंदर जाएगा, यानी कि इसके अंदर एक छोटा सा सर्कल और आएगा, और ये किसका होगा, मनी का, ठीक है। अब ये तो बन गया इसका डायग्राम, ठीक है। अब देखिए, अब पढ़ते हैं इसके बेसिस पे कुछ कंक्लूजन। मैं आप लोगों को यहाँ पे कंक्लूजन डिक्टेट करूँगा और आप लोग एक बार उसको बताइएगा कि क्या वो सही हैं या नहीं। पहला, सम terrorist are hits, क्या ये सही होगा या नहीं, बताइए आप लोग। सम टेररिस्ट आर हिट्स। अब देखिए, जैसा कि मुझे इस मैं आपको पहला लिख के देता हूँ। हाँ, पहला कंक्लूजन, एक एक कंक्लूजन करके मैं लिखता रहूँगा और एक एक कंक्लूजन करके हम लोग चेक करते रहेंगे, ठीक है ना। चलिए, ये है आपका सम टेररिस्ट आर रेस कर लीजिए इसको, क्योंकि वो हिट्स तो पहला स्टेटमेंट ऐसी सेम हो जाएगा ना। हाँ, सम टेररिस्ट आर रेस। अब देखिए, क्या टेररिस्ट आपको रेस दिख रहे हैं? देखिए, अगर मैं बात करूं, अगर आप लोग यहाँ देखेंगे तो ये टेररिस्ट है और रेस है, तो यानी कि हम कहाँ देख रहे हैं, बाहर से अंदर की तरफ देख रहे हैं, और बाहर से अंदर की तरफ जो हम देखते हैं तो सम वाला केस ट्रू होता है और ऑल वाला केस गलत होता है। तो यानी कि ये पहला तो ठीक हो गया, ठीक है। चलिए, साथ साथ अगर आप लोग नोट करते चलेंगे तो ज़्यादा कन्वीनियंट होगा आप लोगों के लिए। इसको रफ कर देते हैं आप। चलिए अगला, अगला है आपका some terrorist are race is a possibility, ठीक है। मैं आपको लिख, लिख देता हूँ यहाँ पे, जिससे कि आप लोग देख पाएँ। हाँ देखिए क्या है, some terrorist are race is a possibility, ठीक है। अब देखिए some terrorist are race is a possibility. अब देखिए पिछले वाले केस में हमने डिस्कस किया था कि सम टेररिस्ट आर रेस, तो जब वो वाला स्टेटमेंट हमारा ट्रू हुआ था, जब वो वाला कंक्लूजन हमारा ट्रू हुआ था, तो यानी कि ये क्या हो गया आपका, ये हो गया आपका री स्टेटमेंट। और Possibility के केस में री स्टेटमेंट क्या होता है, गलत। तो यानी कि ये वाला कंक्लूजन हमारा हो जाएगा फॉल्स, ठीक। चलिए अगला देखते हैं। अगला, all terrorist are race. All, मैं टेररिस्ट को टी से दिखा रहा हूँ, ऑल टी आर आर। क्या ये ठीक है कि नहीं आप लोग बताइए? क्या सारे के सारे टी आर के अंदर हैं? क्या सारे के सारे टी आपको आर के अंदर हैं? नहीं है ना। और मैंने आपको क्या बताया था, अच्छा एक चीज़ और मैंने आपको बताई थी, इसको ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। मैंने आपको बताया था कि हमारा जैसा कि केस में ये लिखा हुआ था कि Only टेररिस्ट आर रेस, यानी कि सिर्फ टेररिस्ट ही रेस के अंदर जा सकते हैं और कोई भी एलिमेंट नहीं जा सकता अंदर, चाहे वो आपका, चाहे वो यहाँ से आपका हिट हो, चाहे वो यहाँ से आपका स्ट्राइक्स हो, चाहे वो यहाँ पे मनी हो, कोई भी नहीं जाएगा रेस के अंदर एक्सेप्ट टेररिस्ट। तो यानी ये कह रहा है ऑल टेररिस्ट आर रेस, तो यानी कि ये टेररिस्ट तो जा सकता है रेस का, लेकिन हमें एक चीज़ ध्यान देनी है कि ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला, ये वाला, देखो आप ये वाला पार्ट किसके अंदर आ रहा है, हिट के अंदर आ रहा है, और हिट का ये वाला पार्ट कभी भी रेस के अंदर नहीं जा सकता। तो आप लोग सोचो मैं टेररिस्ट को पूरा का पूरा रेस के अंदर कर ही नहीं सकता हूँ, क्योंकि ये वाला पार्ट तो मेरा आ ही नहीं सकता, क्योंकि ये वाला पार्ट तो मेरा हिट के साथ अटैच्ड है, इसलिए ये वाला केस हो जाएगा गलत, ठीक है। और सिमिलरली अब एक चीज़ और, अगर ये आता है इसकी जगह कि all terrorist are race is a possibility, अगर इसकी जगह मैं अगर मैं यहाँ पे इज़ अ Possibility भी जोड़ दूँ तो क्या ये केस सही होगा कि गलत होगा? आप सोच के देखिए, ये भी गलत होगा क्योंकि Possibility भी नहीं है ये तो। ऑल्दो ये स्टेटमेंट गलत है, लेकिन आप स्टेटमेंट गलत है यानी कि री स्टेटमेंट तो है नहीं, यानी कि हम Possibility चेक कर सकते हैं, लेकिन Possibility तो तभी चेक करेंगे ना जब कोई चांसेस होंगे। ये तो चांसेस ही नहीं, तो स्ट्रेट फॉरवर्ड डिनाइड है कि भाई ये तो आपने सीधा सीधा जा ही नहीं सकता ये तो रेस के अंदर, तो इसकी Possibility भी गलत होगी। चलिए अगला, अब अगला है आपका सम हिट्स आर रेस। अब क्या ये सही है कि नहीं है? सम हिट्स आर रेस, अब बताइए इसको क्या करना है। इसको आप एच कर लो, आप लोग सबसे बढ़िया ऐसे लिखते हैं सम एच आर आर। अब क्या ये पॉसिबल है? कुछ एच आर हैं, अगर मैं एज ए स्टेटमेंट देखूंगा तो मुझे तो यहाँ पे नहीं दिख रहा है कि कोई भी स्टे-, कि वो कोई भी एच अगर हमारा आर के अंदर आ रहा हो, देखिए कहाँ एच है कहाँ आर है, कोई कॉम्बिनेशन नहीं, तो यानी कि ये हो जाएगा गलत, ठीक। अब इसी केस में अगर मैं लगा दूँ some H R R is a possibility, अगर मैं यहाँ पे ये लिख दूंगा कि कुछ एच आर हैं, क्या ये Possibility है? अब ये पॉइंट सोचने वाला है। अब आप देखो क्या एच आर के अंदर जा सकता है? नहीं जा सकता ना, तो एच के अंदर आर जा ही नहीं सकता। तो जितने भी केसेस ऐसे आएंगे कि सम एस यानी कि some strikes are race is a possibility, some strikes are red, all strikes are red, all money are race, some money are race is a possibility, ये सब गलत हो जाएंगे स्ट्रेट फॉरवर्ड, तो ये भी गलत हो गया, ठीक है। मैं आपको सारी कंडीशंस बताता चल रहा हूँ इसीलिए, हाँ, तो ये सब गलत हो गया, ठीक है। अब अगला एक और है, एक कि no hits are race, no hits are race, no hits are race, ठीक है। क्या ये सही है कि नहीं है? नो हिट्स आर रेस, अब आप लोग सोचेंगे कि यार एच और आर के बीच में तो कोई ये वाला तो है ही नहीं, लाइन ही नहीं है निगेटिव लाइन, लेकिन आप ये भी तो देखो कि ये हिडन लाइन है यहाँ पे, क्योंकि ये वाली जो लाइन है ना अल्टीमेटली ये हमें दिख नहीं रही है, क्योंकि अल्टीमेटली जब हमारा आया था ना लाइन की Only टेररिस्ट आर रेस, जब ये वाला स्टेटमेंट आया था ये उसी समय इसने एक निगेटिव लाइन सबके साथ खींच दी थी, तो इसकी निगेटिव लाइन एक इसके साथ भी है और इसकी निगेटिव लाइन दोनों के साथ ही है, क्योंकि एम एस के अंदर है तो यानी कि एम और एस दोनों से होगी, तो ये हिडन लाइन है जो हमें नहीं दिख रही है क्योंकि ये Only वाला केस है, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो नो हिट्स आर रेस ये ठीक होगा। अगला सेम Possibility अगर मेरे को चेक करनी है तो Possibility ठीक होगी इसकी कि no hits are race is a possibility, no hits are race is a possibility. क्या ये, क्या हिट्स आपका रेस होगा, क्या ये Possibility हो सकती है? मतलब कि ऐसा पॉसिबल है कि no hits are rate, no hits are race, ये गलत है क्योंकि ये हो गया रीस्टेटमेंट, क्योंकि मैंने आपको पिछले वाले सेंटेंस में क्या बताया था, नो हिट्स आर रेस, तो वो हमारा ठीक था ना, तो ये रीस्टेटमेंट हो गया, तो ये गलत हो गया, सिंपल। अगला, अगला जैसे कोई भी आ जाए, जैसे आ जाए some hits are not race, अगर ये वाला आ जाए तो आप लोग क्या करोगे इसका, some hits are not are, आप बताओ क्या ये सही होगा कि नहीं? हाँ बिल्कुल सही होगा, क्योंकि मुझे पता है कि भैया रेस के अंदर तो कोई जा ही नहीं सकता ना एच, तो यानी कि कुछ एच तो वैसे भी नहीं जाएंगे, तो ये तो ऑब्वियस है। आप लोग इसको गलत ये सोच के मत करना कि इसमें तो सम लिखा हुआ है, ये तो सारे के सारे एच नहीं जा सकते आर के अंदर। मैंने आपको बताया ना कि भैया जब पूरे एच नहीं जाएंगे तो थोड़े भी तो नहीं जाएंगे, तो ये सम वाला ये वाला ठीक है बिल्कुल, some H are not R, बिल्कुल ठीक बात है ये। अब यही Possibility अगर आ जाए some H are not R is a possibility, तो ये ट्रू होगा कि फॉल्स होगा? फॉल्स होगा, ठीक है, क्योंकि ये रीस्टेटमेंट हो जाएगा, ठीक। तो ये तो हो गया हमारा Only के केसेस, तो ये Only का concept हो गया पूरा। बस एक चीज़ ध्यान रखनी है, इसको डिकोड ऐसे करना है, ऑल लगा देना है और एलिमेंट्स को एक्सचेंज कर देना है, बस ख़त्म, ठीक। चलो अब अगला एक बार कुछ देख लेते हैं, आपके Only few से रिलेटेड कुछ concept देख लेते हैं। और हाँ, इसके लिए मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि जैसे कुछ ना कभी-कभी कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जो आपके कभी-कभी वो कंफ्यूज कर देता है, जैसे कि बता देता हूँ आपको, देखो कभी कभी क्या होता है ना, जैसे कि ऑल होता है ना कभी भी स्टेटमेंट में, तो ऑल की जगह कभी कभी ये दे देता है ईच, कभी कभी दे देता है एवरी, एनी। तो ये जब भी कभी ये आएंगे ना तो इनका मतलब भी ऑल ही होता है। जैसे मैंने आपको पिछले वाले उसमें बताया था ना कि जैसे ये लिखा हुआ है यहाँ पे, जैसे कि मान लो ये लिखा हुआ है ना ऑल पोटैटोज़ आर वेजिटेबल्स, तो इसकी जगह वो ये भी लिख सकता था each potato are vegetable, every potato are vegetables, any potato are vegetables. तो ये सारे के सारे एक ही होते हैं, ठीक है। तो बस यही मुझे बताना था कि ये सारे के सारे आपके सेम होते हैं। अच्छा, सिमिलरली नो के केस में भी होता है, जैसे ये है नो वेजिटेबल्स आर फ्रूट, तो नो की जगह पे ना वो आपको नन भी दे सकता है, वो आपको नेवर भी दे सकता है, वो आपको, um, ऑल नॉट भी दे सकता है, वो आपको नो वन भी दे सकता है, ये सारे के सारे वो दे सकता है आपको, ठीक है ना। None, all not, no one और नेवर, ठीक है, ये सारे के सारे वो आपको दे सकता है। तो इन सब का मतलब एक ही होता है, ठीक है ना। चलिए अब एक चीज़ और देख लेते हैं। अच्छा, इसके पहले मैंने आपको ऑल के बता दिए सारे और मैंने आपको नो के बता दिए सारे, ठीक है। हाँ, अब एक चीज़ और देखना, अब आप लोग एक चीज़ आपको बताता हूँ, उससे पहले मैं आपको कुछ उसका बता दूँ, एक सम के भी केसेस बता दूँ। जैसे कि जैसे सम है ना, जैसे ये है मान लो, देखो जैसे मान लो लिखा हुआ है सम ए आर बी, ठीक है। अब क्या होगा ना, सम की जगह पे लिख के आ सकता है many A R B, more A R B, most A R B, ठीक है ना, mostly, mostly A R B, ठीक है ना, और आपका आ सकता है almost all A R B, a few A R B, इस तरीके से भी आ सकता है, एटलीस्ट वर्ड यूज़ हो सकता है, जनरली भी वर्ड यूज़ हो सकता है, ठीक है, और आपका एक ओकेजनली, ओकेजनली वर्ड भी यूज़ हो सकता है। तो ये कुछ कुछ वर्ड्स हैं आपके, कौन कौन से, many, more, most, mostly, almost all, a few, at least, generally और ओकेजनली, ये सारे वर्ड्स हैं। तो देखिए मैंने आपको कितने बता दिए ये सारे, करीब आपको ये आठ नौ इधर हो गए, बाकी चार चार उधर बताए थे, करीब सिक्सटीन वर्ड्स मैंने आपको टोटल ऑलमोस्ट बता दिए हैं अभी तक, ठीक है ना। तो ये सारे के सारे वो वर्ड्स हैं जो आपके किसी ना किसी फॉर्म में आ सकते हैं, चाहे सम को रिप्लेस करके ये सारे वर्ड्स दे सकता है, ऑल को रिप्लेस करके वो वाले दे सकता है, नो की जगह पे जो मैंने आपको बताया पीछे वो दे सकते हैं, ठीक है। ये सब नोट बनाते चलिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। चलिए अब आते हैं ज़रा Only few का ज़रा केस डिस्कस कर लेते हैं। चलो अब आप ध्यान से सुनना मैं जो बता रहा हूँ। लेट सपोज एक सेंटेंस है कि only a few machines are working, ये एक स्टेटमेंट है। दूसरा, a few males are boys, ठीक है। मान लो ये दो स्टेटमेंट्स हैं, ठीक है ना। अब इनका अगर मुझे डायग्राम बनाना होगा तो मैं कैसे बनाऊंगा, देखिए जैसे Only अ फ्यू को पहले डिकोड करना सीख लेते हैं कि क्या होते हैं Only अ फ्यू। अच्छा, only a few machines are working, इनका मतलब क्या हुआ, कितने एलिमेंट हैं, एक मशीन, एक तो है मशीन, एक है वर्किंग, एक है मेल्स और एक है बॉय, ये चार हैं, ठीक है ना, ये चार हैं, ठीक। अब पहली चीज़ Only अ फ्यू का मतलब क्या होता है। Only अ फ्यू का मतलब, अच्छा आप लोगों को क्या समझ में आएगा, उसको मैं हिंदी में ट्रांसलेट करूँ तो क्या आएगा निकल के, कि कुछ ही मशीन्स वर्किंग हैं, मतलब कुछ ही मशीन्स काम कर रही हैं, तो यानी कि जो बाकी हैं वो काम नहीं कर रही होंगी, ये बात पक्की है, ठीक है। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या कि जैसे, हम्म, ऐसे लिख सकता हूँ ना इसको कि सम मशीन्स आर वर्किंग और दूसरा some machines are not working, ठीक है ना। ये तो यही बात हुई ना, इसका तो मतलब Only अ फ्यू मतलब कुछ चल रही हैं कुछ नहीं चल रही हैं। तो यानी कि Only अ फ्यू को मैं दो तरीके से इसको डिकोड करूँगा, एक कर सकता हूँ कि सम मशीन्स आर वर्किंग और दूसरी करूँगा some machines are not working, ठीक है। अब और दूसरा वाला क्या था, a few males are boys, मैंने आपको पीछे बताया था अ फ्यू मतलब क्या होता है, सम, सम मेल्स आर बॉयज़, ये रिप्लेसमेंट है, ये सम की जगह ये लिख दिया इन्होंने, ये सम है और कुछ नहीं है, ठीक है। अब चलो एक काम करते हैं, अब इसका बनाते हैं डायग्राम, इसका ज़रा डायग्राम बना लिया जाए। पहला क्या था, some machines are working, some machines are not working in case, तो मतलब कि ये तो हो गया आपका, एक सेकेंड, अच्छा एक सेंटेंस में इसमें गलत गलती लग रही है मुझे, एक मिनट। हम्म, ये जो मेल्स है ना, इसकी जगह पे, इसकी जगह पे कर लो वर्किंग, मतलब सेम है भाई, ठीक है ना। तो यहाँ पे सिर्फ तीन ही एलिमेंट है, मशीन्स, वर्किंग और बॉयज़, ठीक है ना। अब करते हैं, चलो। हाँ, तो पहला क्या है भैया, सब मशीन्स आर वर्किंग और सब मशीन्स आर नॉट वर्किंग। चलो बना लिया जाए इसका फिर। हम्म, ये रहा आपका मशीन्स, ये रहा आपका वर्किंग, यानी कि ये हो गया आपका मशीन और ये हो गया आपका वर्किंग, ठीक है। और दूसरा क्या है, a few working are boys, ठीक है भैया, और फ्यू वर्किंग आर बॉयज़, ये कर लेते हैं। ये हो गए आपके, ये हो गए बॉयज़, ये बन गया। अब दूसरा क्या है, some machines are not working. तो क्या करूँगा ना मैं, यानी कि ये वाला जो पोर्शन होगा ना, ये वाला, इस तरीके से मैं इसको डिनोट करूँगा कि यानी कि इधर वाला जो पोर्शन है ना, इस तरफ वाला, ये काम मतलब ये नहीं है, ये मशीन का जो पार्ट है, वर्किंग का ये जो वाला जो पार्ट है, ये मशीन नहीं है, ठीक है ना। यानी कि सिर्फ इतना ही पार्ट, ये वाला जो पार्ट है ना, बस यही वाला पार्ट आपका मशीन का वर्किंग में है और बाकी जो बचा हुआ पार्ट है वो वर्किंग में नहीं है, ठीक है। ये मतलब हुआ इसका, सब मशीन्स आर वर्किंग और सब मशीन्स आर नॉट वर्किंग का, ठीक। अब दोनों का बन गया। अब इसका कंक्लूजन चेक करते हैं ज़रा, देखिए कंक्लूजन क्या है। Conclusion number one, conclusion number one है कि all machine, all machines being working is a possibility. दूसरा, all machines being boys, all machines being boys is a possibility.
ये है भैया दो कंक्लूजन। पहला है all machines being working is a possibility, दूसरा है all machine being boys is a possibility. अब, अब आप देखो ध्यान से, क्या सारी की सारी मशीन वर्किंग में हो जाएं, क्या ये पॉसिबल है? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला, ये वर्किंग में नहीं हो सकता कभी, ये नहीं हो सकता वर्किंग में, ठीक है ना, सिर्फ यही वाला पार्ट होगा बस वर्किंग में, तो यानी कि ये Possibility हो जाएगी गलत। दूसरा, all machine being boys is a possibility, क्या सारे के सारे मशीन बॉयज़ के अंदर जा सकते हैं? बिल्कुल जा सकते हैं, क्योंकि मुझे तो, मुझे तो भैया इन दोनों के बीच का रिलेशन पता है ना, इसके बारे में तो मुझे कुछ नहीं पता, तो मैं कर सकता हूँ। तो मैं बॉयज़ का जो सर्कल है ना वो मैं इस अकॉर्डिंग ले सकता हूँ, इतना बड़ा मैं बना सकता हूँ। देखो आप, फिर से दिखा रहा हूँ आप लोगों को, बॉयज़ का सर्कल मैं इतना बड़ा बना सकता हूँ जिससे कि मशीन का वाला जो पार्ट है वो बॉयज़ के अंदर चला जाए, इसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं। मैंने आपको बताया ना Possibility में कुछ भी मैच कर सकते हैं एक दूसरे के अंदर, जब तक कि स्टेटमेंट में कोई कंडीशन गिवन ना हो, कुछ भी पॉसिबल है। तो ये वाला हो जाएगा ट्रू, तो यानी कि पहला वाला ट्रू और दूसरा वाला, सॉरी पहला वाला फॉल्स दूसरा वाला ट्रू, ठीक है। ये तो हो गया आपका Only few का concept. अच्छा एक और देख लेते हैं, ये आपका जो क्वेश्चन है ना, ये आपके क्वेश्चन आया हुआ है, मतलब मैंने एलिमेंट्स चेंज कर दिए हैं, बाकी यही सेम क्वेश्चन आपका sbi po में आया हुआ है, लास्ट ईयर ये आया था 2019 में, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं। स्टेटमेंट मैं लिख देता हूँ। पहला statement, all cars are toys. दूसरा, सम टॉयज आर लैम्प्स, ठीक है। ये तो हो गया स्टेटमेंट, और इनके कंक्लूजन देखो आप। कंक्लूजन है इनका पहला, only a few cars are lamps, दूसरा some cars are not toys, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है sbi po 2019 का ये क्वेश्चन है, ठीक है। देखो सबसे पहले तो ज़रा इसका बना लिया जाए डायग्राम, डायग्राम बना लें इसका, बना लेते हैं। ऑल कार्स आर टॉयज़, ये जितनी भी कार्स हैं ये टॉयज़ हैं, car toys, some toys are lamps, ठीक है।
ये हो गया आपके लैम्प्स, ठीक है। अब कंक्लूजन क्या है, Only, अब देखो इस बार कंक्लूजन में Only few दिया हुआ है कि only a few cars are lamps. अब only a few cars are lamp का मतलब क्या हुआ कि कुछ कार लैम्प हैं और कुछ कार लैम्प नहीं है, यही तो मतलब हुआ है ना इसका। तो अब जब मुझे पता है कि कंक्लूजन है कि only a few cars are lamp, मतलब कि कुछ कार लैम्प होंगी कुछ कार लैम्प नहीं होंगी, लेकिन मुझे इस डायग्राम से ये दिख रहा है साफ साफ कि कोई भी कार लैम्प नहीं है, ठीक है। बाकी दो Possibility हैं, या तो भैया कोई भी कार लैम्प नहीं है या तो फिर कुछ कार लैम्प है, लेकिन मैं कंफर्म नहीं कह सकता क्योंकि मुझे इस फिगर में इन दोनों के बीच में कोई भी कनेक्शन इस्टेब्लिश नहीं दिख रहा है। तो पहला वाला only a few cars are lamp हो जाएगा गलत, ठीक। तो ये वाला कंक्लूजन तो हो गया आपका गलत। देखो तो ये वाला तो हो गया मेरा गलत, ठीक है ना। अब देखो आप, हाँ अब देखो आप एक चीज़ और, दूसरा some cars are not toys. अब कुछ कार टॉयज़ नहीं है, कुछ कार टॉयज़ नहीं है, लेकिन मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है कि सारी की सारी कार टॉयज़ हैं। क्या ऐसा पॉसिबल है कि कैसे भी करके ये जो कार है, ये जो कार का सर्कल है, क्या ऐसा हो सकता है कि कार का सर्कल निकल के भैया ऐसे हो जाए, ये फिर ये रह जाए टी और ये बाहर निकल के कार इधर आ जाए? ऐसा तो पॉसिबल नहीं है ना, क्योंकि ये फंस चुका है। ये ट्रेन के अंदर, सॉरी टॉयज़ के अंदर कार है, तो भैया कार कैसे भी करके टॉयज़ से बाहर नहीं आ सकती, तो इसीलिए ये हो जाएगा गलत। अब अच्छा, हमने इतना सब कुछ क्यों किया? अगर हम थोड़ी सी स्मार्टनेस दिखाते तो हम तो ये वैसे ही कंक्लूजन गलत कर सकते थे, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि पॉजिटिव स्टेटमेंट अगर होता है तो कंक्लूजन कभी भी निगेटिव नहीं हो सकता, और आपको पता है ये भी निगेटिव है और ये भी निगेटिव है। ये तो इसलिए निगेटिव है क्योंकि इसमें नॉट आ रहा है, और ये इसलिए क्योंकि इसके एक पार्ट में नॉट आता है सम वाले में, some cars are not lamp, देखो नॉट आ रहा है, दोनों निगेटिव है, तो ये तो हम ऐसे ही कह देते कि इसका आंसर नीदर नॉर होगा, ठीक है ना। तो ये सारी की सारी स्मार्टनेस हमें क्वेश्चन करते पढ़ते वक्त और कंक्लूजन देखते वक्त लगानी होती है, तभी हमारा टाइम बचेगा एग्जाम में, वरना नहीं बचेगा अगर हम सॉल्व करते रह जाएंगे हर पार्ट को। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन लिखते हैं आज का। Statement, all telegram are stamps, दूसरा all mobiles are telegrams, ठीक है ना। दो हो गए sentence, all telegrams are stamps, all mobiles are telegram. अब लिखते हैं भैया इनका conclusion. Number one, only a few telegram are mobiles. दूसरा, सम स्टैम्प्स आर टेलीग्राम्स। ये हो गए दो, ठीक है ना, ये दो हो गए हमारे स्टेटमेंट, ठीक है, और कंक्लूजन। अब देखो सबसे पहले बना लेते हैं सर्कल। ये हो गया टेलीग्राम, ये हो गया statement, telegram statement, all telegram stamp. दूसरा all mobiles are telegram, mobile are telegram, ये हो गया ऑल मोबाइल्स आर टेलीग्राम। अच्छा ठीक है, सॉरी, ये आपका सर्कल ऐसे नहीं होगा, ये वाला जो है ना मोबाइल जाएगा टेलीग्राम के अंदर, ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला, ये पार्ट होगा मोबाइल का, ठीक है। पहला, only a few telegrams are mobiles. अब देखते हैं, पहला वाला तो हम गलत कह सकते हैं क्योंकि निगेटिव कंक्लूजन है और पॉजिटिव स्टेटमेंट है, तो ये तो मैं बिना चेक करे कह दूंगा, और अगर चेक करना भी हो तो कर लेते हैं, क्या दिक्कत है। Only a few telegrams are mobile. देखो टेलीग्राम से मोबाइल की तरफ हम जाएंगे, यानी बाहर से अंदर जा रहे हैं, जा रहे हैं हम, तो सम वाला केस तो हमारा ठीक हो जाएगा, लेकिन जो दूसरा केस है ना वो हमारा गलत हो जाएगा। मतलब हम पक्की तरीके से तरीके से नहीं कह पाएंगे कि some telegrams are not mobile, क्योंकि, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि ये टेलीग्राम और इसी के ऊपर आपका मोबाइल का सर्कल आ जाए, एम और टी ऐसे बन जाए, ये ऐसा हो सकता है सर्कल दोनों के ओवरलैप हो जाए। ओवरलैप हो जाए तो उस केस में तो हम कह ही नहीं सकते कि some telegrams are not mobiles. तो इसी वजह से ये गलत होगा। और वैसे भी आपको इतना दिमाग नहीं लगाना, ये निगेटिव कंक्लूजन है, निगेटिव कंक्लूजन गलत होता है पॉजिटिव स्टेटमेंट्स के केसेस में। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, स्टेटमेंट्स दोनों के दोनों पॉजिटिव होने चाहिए। ऐसा नहीं कि एक स्टेटमेंट पॉजिटिव है और एक स्टेटमेंट निगेटिव है तो आपने ये वाला थ्योरम लगा दिया, नहीं, दोनों के दोनों स्टेटमेंट्स पॉजिटिव ही होने चाहिए, तभी ये वाला कंसेप्ट लगता है कि कोई भी कंक्लूजन निगेटिव हो तो उसे एलिमिनेट कर दो। दूसरा, सम स्टैम्प्स आर टेलीग्राम, क्या कुछ स्टैम्प्स टेलीग्राम हैं? क्या ये बात सही है? बिल्कुल सही है। मैं बाहर से अंदर की तरफ देख रहा हूँ तो मेरा तो सम वाला केस सही होता है, तो दूसरा वाला ठीक हो गया, ठीक है। ये हो गया कुछ केसेस। तो I hope कि आपको ये Only few का कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। तो इसी के साथ आज Syllogism ख़त्म होता है हमारा। अगर आपको ये सीरीज़ अच्छी लगी हो तो इस प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई लर्निंग्स के साथ। Till then bye bye and take care.